शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर थर्टी थ्री। तो पहले आप लोग इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, क्लास, सब्जेक्ट, नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। चलिए आज हम लोग अपना वही ज्योमेट्री का वर्क करना शुरू करते हैं दोबारा से। मैं उम्मीद करती हूँ आपने पिछली वीडियोस देखी होंगी और देखने के साथ साथ आपको याद भी होंगी। अगर ऐसा नहीं है तो आप लोग उसे दोबारा से देखेंगे ताकि ये वर्कशीट आपको और अच्छे से समझ में आ सके। चलिए तो अब इस वर्कशीट को पढ़ना शुरू करते हैं। आज फिर हम लोग प्रायोगिक ज्योमेट्री का काम करेंगे। एक कोण का समविभाजक बनाएँगे, ठीक है। समविभाजक का मतलब होता है उसको दो बराबर भागों में बांटने वाला, यानी जैसे कि ये आपका एक कोण है, इस कोण को दो बराबर भागों में हम कैसे बांट सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप एक एक्टिविटी करेंगे, क्रियाकलाप करेंगे, उसके जरिए पहले बांटना सीखेंगे और उसके बाद फिर हम इसको कंपास की यानी प्रकार की मदद से बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले एक्टिविटी को पढ़ लेते हैं। तो यहाँ लिखा है एक कागज पर कोण A O B, A O B, simple आपको कोण बनाना है। ये हमें पता है कि कोण कैसे बनता है, दो रे की मदद से, दो रेखाखंड की मदद से आपका कोण बन जाता है, ठीक। यहाँ पे आपका कोण कितने डिग्री का है ये नहीं बताया गया है, सिर्फ आपसे कहा गया है कि आप एक कोण बना लेंगे। तो हमने एक सिंपल सा कोण बना लिया। इस कागज को उस प्रकार मोड़िए कि इसका जो ओ का निशान है वो ओ से रहे, यानी ए ओ जो रेखा है वो ओ बी रेखा के ऊपर एग्जैक्टली आ जाए, ठीक है, परस्पर समाप्त हो जाए, यानी इसके ऊपर एग्जैक्टली इसके ऊपर आ जाए, दोनों को बराबर से फोल्ड कर दीजिए, ठीक है। जैसे आप मोड़ेंगे तो आप जब उसको वापस खोलेंगे तो आपको ओ सी करके एक रेखा मिल जाएगी, ठीक है। इसका निशान जब आप देखेंगे तो इसका नाम आप सी रख सकते हैं और आपको पता चलेगा कि किस तरह से इस रेखा ने इस एंगल को दो बराबर भागों में बांट दिया है, ठीक। तो इस तरह से ये आपका बनता है क्या, समविभाजक रेखा, ठीक है। ये इसने आपके कोण को दो बराबर भागों में बांट दिया। देखिए यहाँ आपको ये ग्रीन कलर का निशान दिख रहा है, दिख रहा है आपको ये, यस, ये इस निशान का मतलब होता है कि ये वाला कोण इस कोण के बराबर है, ठीक है। तो देखिए यहाँ आपको ये बात बताई भी गई, हमने पिछली वर्कशीट में भी बताई थी कि इस तरह से लिखा है, ये साइन जो है ये कोण का साइन होता है, और अगर इस तरह से लिखा हो ए ओ बी तो इसका मतलब ओ एंगल है, हमेशा बीच वाले एंगल को ही बोला जाता है। तो ये बात तो मैं आप लोगों को पहले समझा चुकी हूँ पिछली वर्कशीट में, होप कि आपको याद हो। तो इस समय पता चलता है कि ए ओ सी यानी कि ये वाला एंगल, जो सिर्फ ये छोटा सा एंगल दिख रहा है ना, ये वाला ए ओ सी, ये वाला एंगल, और आपका जो दूसरा एंगल है सी ओ बी यानी ये वाला एंगल, ये ये दोनों बराबर हैं, इससे प्रूव होता है, ठीक। अब हम इसको कंस्ट्रक्शन वर्क के थ्रू करके देखते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ क्या है। एक कोण का समविभाजक खींचना, यानी अगर हमसे कहा जाए, ये तो हमने सिंपल से ऐसे ही कागज़ को मोड़ के बनाया, अब हर बार हम ऐसे कागज़ को मोड़ के नहीं बना सकते, है ना। तो अब हमें क्या करना है, मान लीजिए आपसे कहा जाए कि ये लीजिए प्रकार, ये लीजिए पेंसिल, स्केल और ये रहा आपका पेपर। अब आप इसमें एक कोण बनाइए और उस कोण का समविभाजक बनाइए। तो आप कैसे बनाएंगे, तो वही हम बनाना सीखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला आपका स्टेप रहेगा कि आप कोण बनाएंगे। सबसे सिंपल, कितनी भी डिग्री का आप कोण बना सकते हैं। यहाँ पे कोई आपको पाबंदी नहीं दी गई है कि आपको वन डिग्री का या सेवन डिग्री का या नाइन डिग्री का या हंड्रेड डिग्री का या नाइन्टी डिग्री का। हमने पढ़ा था ना कि कोण कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। होप सो कि आपको याद हो। चलिए आगे पढ़ते हैं। तो आपने सिंपल सा आपने एक कोण बना लिया जिसका हमने नाम रखा डी ए ई, ठीक है। क्या नाम रखा, डी ए ई। ये आपका कोण बन गया और इसके बीच में यहाँ पे हमने ये रेखा खींच ली है। तो अब ये कैसे खींचते हैं, तो देखिए यहाँ लिखा आपने ये कोण बना लिया, प्रकार में कोई भी दूरी ले लीजिए और उससे आपको क्या करना है कि ए को केंद्र बिंदु मान के ऐसे एक लकीर खींच लेनी है जिसका नाम बी और सी रखेंगे। जहाँ पे ये पॉइंट काट रहे हैं इसका नाम आप बी और सी रख लेंगे, ठीक है। ये हमने एक चाप लगाया ए के ऊपर रख के, इस चाप की दूरी आप कुछ भी रख सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है कि ये जो आपने चाप लगाया था ना, अब आपको इस चाप से थोड़ा सा बड़ा प्रकार खोलना है। प्रकार खोलना आप सबको आता है कि जिस तरफ फोल्डिंग है उस तरफ आप पेंसिल लगाते हैं, दूसरी तरफ प्रकार की नोक होती है। प्रकार की नोक आप यहाँ रखेंगे, इस तरह से आपने इसको बना लिया, ये बन गया। अब आपको क्या करना है, अब प्रकार की नोक आपको बी पे रखना है और एक आर्क लगाना है, ठीक है। अब जो दूरी आपने खोली थी उस दूरी को कम या ज़्यादा नहीं करेंगे आप और फौरन ही सी पे रख के दूसरी आर्क भी लगा लेंगे, ठीक है। जैसे ही आप ये आर्क लगाएंगे ये लकीर आपको इसको काटती हुई ले जाएगी, ये इन दोनों का बाइसेक्टर बनेगा। कैसे बनेगा, अब चलिए आगे हम लोग एक बार पढ़ लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। तो देखिए यहाँ लिखा है चरण बी यानी स्टेप टू में आपको क्या करना है, बी को केंद्र मानकर बी सी के आधे से ज़्यादा अधिक की दूरी का प्रकार खोलिए, यानी कि जो बी सी की दूरी है इससे आधे से ज़्यादा दूरी का प्रकार खोलिए, ठीक है। देखिए ये दूरी यहाँ लिखा गया है लेकिन ऐसा ही कोई पाबंदी नहीं होती, बस आपको ये याद रखना है दूरी इस एंगल से बाहर ना जाए, इसके अंदर ही रहे, ठीक है। तो आप कितनी भी दूरी का खोल सकते हैं। तो अब आपने खोल लिया प्रकार और उससे आपको क्या करना है, बी से आपने यहाँ आर्क लगा दी, ठीक। अब आपकी एक आर्क लग गई। अब आपको क्या करना है तीसरे स्टेप में कि प्रकार में जो भरी आपने दूरी रखी थी उतनी दूरी रखना है, ना उसे कम करना है ना उसे ज़्यादा करना है, और सी को अपना केंद्र बिंदु मानते हुए दूसरी आर्क भी लगा देनी है। एक आर्क आपने बी से लगाई थी, एक आपने सी से लगा दी। तो इस तरह से आपको एक पॉइंट प्राप्त होगा, जो बिंदु आपको मिलेगा इस चाप को लगाने के बाद, चाप माने आर्क है ना, तो जो आपको बिंदु मिलेगा उसका नाम आप एफ रख देंगे, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। और एफ को क्या करना है, अब आपको एक रेखा खींचनी है जो ए से एफ को काटती हुई सीधी निकल जाए, ठीक है। अब जो आपकी ये जो रेखा आगे बढ़ती चली जाएगी ये आपके डी डी ए, ठीक है, डी ए और ये जो आपकी रेखा है ई, ठीक है, इन दोनों के डी ए ई के बीच की आपके दो हिस्सों में ये बांट रही है, ठीक। अब अगर हम इसका नाम मान लीजिए दे देते हैं एच, ठीक है, तो हमें पता चलेगा कि ए डी ए एच और एच ए ई ये दो जो है ये बिल्कुल इक्वल है। किसकी मदद से? आपके इस वाले बाइसेक्टर की मदद से, ठीक। तो इस तरह से ये आपका समविभाजक बन जाएगा। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब देखें यहाँ आपको लिखा है आओ करें, ये आपके क्वेश्चन आंसर है। तो दो क्वेश्चन आपको दिए गए। पहला आपको दिया गया है कि आप एक कोण बनाएं ए बी सी करके, जिसको आपको 60 डिग्री का बनाना है और उसका समविभाजक यानी कि उसका बाइसेक्टर भी आपको बनाना है, ठीक है। तो देखिए अभी तक हमें यहाँ पे जो कोण बनाया उसका हमें ये नहीं दिया गया था कि कोण कितने डिग्री का बनाना है, ठीक है। लेकिन इस बार आपको 60 और यहाँ पे भी देखिए आपको लिखा है ना 120 डिग्री का बनाना है। तो चलिए पहले इसको देखते हैं फिर इसको देखेंगे।
आपको बनाना है 60 डिग्री का एंगल, ठीक है। तो अब आप क्या करेंगे, पहले ये एक स्ट्रेट लकीर खींचेंगे, ठीक। ये लकीर खींचने के बाद अब आप अपना डी रखेंगे और डी पे यहाँ से गिनती लिखी होती है ज़ीरो, दस, बीस, तीस, ऐसे करके ना यहाँ पे आके साठ लिखा होता है, ठीक। वहाँ पे आप डॉट लगा देंगे और इसको उससे मिला देंगे, ठीक। तो ये तो बन गया आपका डी से साठ का एंगल। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रकार रख के इस तरह से ये आर्क लगानी है। जैसे आप ये आर्क लगाएंगे, हमने जैसे अभी पीछे पढ़ा था, फिर आप आर्क लगाएंगे तो यहाँ से एक प्रकार को खोलना है, यहाँ से एक आर्क ऐसे लगानी है और यहाँ से एक आर्क ऐसे लगानी है। फिर जब आप इस आर्क को काटते हुए ले जाएंगे तो ये एंगल और ये एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा थर्टी थर्टी का, कितने का, थर्टी थर्टी का, ठीक है। तो आप इसे करके देखेंगे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं।
का दूसरा कोर्स लिखा है कि आपको एक कोण बनाना है पी क्यू आर 120 का, ठीक है। तो इसे बनाना है। अब देखिए क्या हुआ है कि मैंने ये थोड़े नाम अलग कर दिए, आपको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नाम कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। बस आपका बीच का एंगल जो है वो 120 होना चाहिए, जो कि मैंने आपका बना दिया। चलिए आंसर देख लेते हैं। देखिए यहाँ आपको बनाना है 120 का। अब आप क्या करेंगे, सेम पहले की तरह एक लकीर खींच लेंगे, हम्म, यहाँ पे रखेंगे अपना डी को, यहाँ से ज़ीरो, दस, बीस करके यहाँ पे होगा नब्बे, बिल्कुल स्ट्रेट, ठीक। और नब्बे के बाद ये एक सौ, सौ, एक सौ दस और उसके बाद ये एक सौ बीस, ठीक। जैसे ही आपको 120 मिलेगा यहाँ आप डॉट लगा लेंगे और इससे ये रेखा मिला लेंगे, कर लेंगे इस तरह से। आसान है। क्या करना है, सबसे पहले आपको एक लकीर खींचनी है, यहाँ डी रखना है। डी रखने के बाद यहाँ आपको नंबर दिखे होंगे दस, बीस, इस तरह से करके पूरे यहाँ पे आ जाएगा 120। जहाँ 120 होगा वहाँ आप डॉट लगाएंगे, फिर इस पॉइंट से उस पॉइंट को मिला लेंगे। हम्म।
अब आपको क्या करना है, अब आपको लेना है प्रकार। प्रकार को यहाँ पे रखना है और इस तरह से ये आर्क लगा लेनी है। अब जहाँ ये आपकी आर्क लगेगी, इन दो पॉइंट्स को मान लेना है सेंटर, ठीक है। एक बार इसे सेंटर मान के ये आर्क लगानी है, एक बार इसे सेंटर मान के ये आर्क लगानी है। उसके बाद इसको आप दोनों को मिला देंगे, ठीक है। फिर जब आपको ये मिल जाएगा तो ये आपका दो हिस्सों में बाइसेक्टर हो जाएगा, यानी ये साठ का बन जाएगा और ये साठ का बन जाएगा, ठीक है। आसानी से कर लेंगे आप लोग। चलिए तो इसकी worksheet को हम यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.